नमश्कार दोस्तों गैस्ट मिटल आर्क वेल्डिंग के इस अटले भाग में आप सब का स्वागत हैं इस भाग में हम टॉर्च के बारे में जानेंगे इस वीडियो को NCVT पार्ठिक्रम के वेल्डर व्यवसाय के लिए तैयार किया गया है इसे पेश कर रहा हूँ मैं अंके छ्रिवासपर्द कि मईजी वेल्डिंग नवेजी में जिसे जि हमेड़ी वड़िंग भी कहते हैं कि इसका मुख़्य-भाग टॉर्च होता है आपने सबी उन्हें आर्क वेल्डिंग की होगी आर्क वेल्डिंग में आपने देखा होगा कि एक इलेक्ट्रोड होता है इलेक्ट्रोड होल्डर जिसमें हम इलेक्ट्रोड फसाते हैं और उसके बाद अपना वेल्डिंग का काम करते हैं परन्तु इलेक्ट्रोड की जगह जब हम इलेक्ट्रोड तो यहां परिस्थितियां बदल जाती हैं सबसे पहले तो टॉर्च के बारे में बात करें तो टॉर्च का मुख्य काम होता है इलेक्ट्रोड वायर को वेल्डिंग पूल तक पहुंचाना अब मार्केट में टॉर्च बहुत अलग अलग प्रकार की अप अगर आपको बोला जाएं टॉर्च के बारे में कुछ बाते बताने को तो ध्यान रखिएगा कि टॉर्च अलग अलग रेटिंग में अवलेबल होती हैं यानि किते एंपियर के आप टॉर्च का इस्तमाल करते ह है उस हचाब से आपको मार्कट में अलग अलग तॉचयर्स मिल जाएंगी साती साथ लिग मकानदाम्सिस सबका अलग अलग जोता है इसलिए हो पार कि आपकी Autट में जोसी सिर्ग करती है उसी फीड मेकैनिजम के अनुसार ही अपने टॉच का चैन करें टॉच से जोड़ी तीन बातों को जानना जरूरी होता है पहला वायर एलेक्ट्रोड दूसरा विल्डिंग करें तीसरा शील्डिंग गास इन तीन मुख्य बातों को ध्यान देना इसलिए जरूरी होता है क्योंकि welding करने से पूर्व हमें इन ही तीनों को चेक करना पड़ता है कि हमारा वायर इलेक्ट्रोड का जो फीड रेट है यानि वायर इलेक्ट्रोड का बाहर निकलने का जो दर है वो सही है कि नहीं उसमें कोई अवरोध तो नहीं वेल्डिंग करेंट हमारा प्रॉपर आ रहा है कहीं से ऐसा ना हो शॉर्ट होने की संभावना या करेंट लीकेज हो रहा हो तीसरा शील्ड गैस शील्ड गैस चुकि यह गैस होती है इसलिए इसके रिसाव का हमें स्पेशल ध्यान देना पड़ता है यह यहाँ पे आप एक चित्र देख पा रहे हैं एमाईजी टॉच का इसमें अलग-अलग भाग आपको दर्शाए गए हैं इनी भागों के बारे में हम पढ़ेंगे परन्तुस से पहले आप यह एक वीडियो देख लीचाएगे सूर फिर नोहई पित्र नेज़ अननौणर अ काया इसका झाल व्सातक मत्त अस्तीतित walई फ road का का यह गगा व्या का इस्टा ब क्न वैपनई नρχए लेक्सांस वो. टोल मैब आवज चून आवज माहीन, टूूर भ्छिबाइश डवजला। टूरुब मेज़ाओ सब चूँब अवज़ेान ऐा जूज़ भीनओेपला।र्ग टूर्च P मजद उलने काज़ मेरिश Знаe's a क। मिए ले ज इаль हो, cm विल् Janak अट्री चीजरी टो शाड़ को निखाद की डिल्ट है जगल से बाओ güσι टोल सिजो डिय कैस भी जल बाफ बबimizi टो ज़्ल में पोब टोल को गोली सिंब 00 सदिवर टेरोल वाल होतार ने विरृब सिजर प्स बेंट. है ूल्ये वेट घ्ल के उट किछ nouvelles को जाद के. leion, your but as the power electrode melts as it's being used. It's called a consumable electrode process. He's the MiG wire going through the wire feeder into a flexible tube or conduit liner. The liner goes through the hose or welding lead all the way to the torch nozzle. At the nozzle, the wire is fed through a contact tip and comes out at the point of the weld. Shielding gas is also fed through the welding lead. It goes through a gas diffuser अप्हे माली फैनल अजस तरले participar अधे違う श्यारे वा 나व मैंजम इते फैंपर arguably अचेंगसे प्यापीी है उर में अचेशा, प्रिक्स नायर वेगार, चेज़ आर अरूद्ट Tôi शन्यां अधे वोर है इप्र वाम फैस for most MIG welding the current is direct current or DC DC is like the current flowing from a car battery one wire is always the negative and one is always positive in DC MIG welding the electrode is usually positive and the workpiece is negative the term DC EP is used indicating that the current is direct current and the electrode is positive this is also called reverse polarity but DC EP is a more descriptive term in an electric circuit the current flows in a loop in MIG welding the current has to flow in a complete circle from the machine to the torch into the work and back to the machine a work lead is clamped to the work to complete the circuit from the workpiece back to the machine so in summary MIG welding is an electric arc welding process it uses a consumable wire electrode filler metal is added automatically and the shielding gas comes from a high pressure cylinder this video is from weldnotes.com so let's talk about the torch in the car we will talk about the MIG welding torch which is the work that we have to weld in the place we have to hold the z-shirts with the current current that is called the power of the pump electrode wire to the welding current and as the shielding gas to those welding to the area about the building. let's say. Let's have clear the important Here we will have three things about the torch. First, if it is less than 200 ampere than 200 ampere than 200 ampere than 200 ampere यूज़ कर रहे हैं उससे तो हमारे मशीन के अनुसार उसकी करेंट रेटिंग होने चाहिए और तीसरा कि उसके वियर आउट होने वाले पार्ट्स जो है उनकी गुडवत तक इसकार की है वरना ऐसा होगा कि आप विल्डिंग कर रहे हैं जॉब भी पूरा नहीं हुआ और आ इलेक्स्टरोड वाएर निकलता है अकने वैल्ड अरिया तक पहुछने के लिए इस एक लाइनर का प्रहोग कम से कम 2 या 3 वायर रोल के लिए कि जाता है कभी कभार 4 वायर रोल तक यह पाम Istya लाइनर हर व्याज के लिये अलग होता है अगर आप इलेक्टरोड वायर का डामेटर आपको किसी बदलना पड़ाए Laputa को बदलना पड़ेंगा वह वह पुराना लाइनर उस वायर के साथ काम नहीं करेंगा यह अलग-अलग धातुओं के साथ जो लाइनर इस्तमाल किया जाता है वो भी अलग-अलग प्रकार का होता है जैसे आप देख सकते हैं स्टील या स्टेनलेस स्टील के साथ हम सॉलिड वायर लाइनर का प्रयोग करते हैं वही ऐलमूनियम के साथ हम टेफलोन कोटिंग वाला यूज करते हैं गैस डिफ्यूजर गैस डिफ्यूजर का काम होता है कि आपका जो वेल्डिंग एरिया है वहां पे वो प्रॉपर ली शिल्डिंग गैस को पहुंचाए यानि कि जो शिल्डिंग एफेक्ट देती है आपकी शिल्ड गैसे वो प्रॉपर शिल्डिंग एफेक करती है जिससे हमें एक प्रॉपर शील्डिंग मिल पाती है यह गैस टिफ्यूजर की टिप जो होती है वह ज्यादा तर कॉपर या ब्रास की बनाई जाती है और कभी कभार कार्बन फाइबर की भी बनाई होती है करें कॉंटक्ट टिप का काम होता है कि हाइए अंपियर हमारा पावर सप्लाई से आ रहा है उसको सही तरीके से एलेक्ट्रोड वायर तक पहुचा है जिससे एलेक्ट्रोड वायर और जॉब के बीच में आर्ग जन्रेट हो जाके है इसलिए इसे हमेशा एक गुड कंडक्टर से पनाया जाता है कैसे की कॉपर या कॉपर के बढ़ा हो जाता है तो आप जानते हैं अगर टिप बढ़ा है और आपका एलेक्ट्रोड वायर छोटा है तो प्रॉपर कॉंट्ट्र पूरा का पूरा एलेक्ट्रोड वायर टिप के साथ नहीं होगा और जो करेंट आएगा वह उसकी वैल्यू हमेशा चेंज होती रहेगी जब वैल्यू करेंट की चेंज होगी एंपियर चेंज होगा उसका तो जो हमारी गुडवत्ता आ रही है बीड में वह प्रॉपर नहीं आएगी यानि एक समान बीड हमारी नहीं बनेगी वहीं छोटा होने पर जो आपका कॉंट्टैक्ट बीड चोटा अगर है तो उसमें इसमें अलग अलग प्रकार के पार्ट्स दिये हुए हैं जैसे आप देख सकते हैं मेल्डिंग टॉर्च का एक अजस्टेबल दोजल दिया हुआ है तो यह होता है कॉंटैक्ट टिप जिसमें से लेक्रोड वायर निकलते हैं पिर यह होता है गैस्टिफ्यूजर इसमें से तरीके से शील्ड कैस को निखाला जाता है रिप्लेस्मेंट नियोप्रीन इंसुलेटर और कॉंट कंड़क्टर ट्यूब भी आप देख सकते हैं यहां चलिए आगे बढ़ते हैं कि टॉर्च एंगिल टॉर्च जो हमारा नोजल होता है वह अलग-अलग का का होता है जैसे एक होता है स्ट्रेट नोजल स्ट्रेट नोजल वह होते हैं जिसमें आपका जो शील्ड जो टॉर्च की टिप होती है यह तॉर्च जो उपर का भाग रहता है वह सीधा रहता है और एक होता है कर्व्ड नोजल यानि वह एक एंगल पे मुड़ा होता है कर्व्ड नोजल उस हमारी बीड कैसे बन रही है कि इसी में बहुत जरूरी रहता है कि टॉर्च एंगल जो है हमारा वह वर्टिकल से 10 से 20 डिगरी किधर मतलब आइधर साइड मुड़ा हो 10 से 20 डिगरी इसते क्या रहता है हम स्ट्रेट स्ट्रेट नोजल का प्रयोग जादा तर ऑटमेटिक मशीन में करते हैं क्योंकि वहां पर हमें देखना नहीं रहता है कि हमारी बीड किस तरफ कैसी बन रही है क्योंकि हमें पता रहता है तो वहां पर एक एंगल पर मुड़ा होना जरूरी होता है वरना जो हमारा वीड है वह हमें पता नहीं चलते हैं कि बीड किस प्रकार की बन रही है अब यहां पर चित्र देख सकते हैं जो वेल्डिंग डारेक्शन जहां पर दी हुई है और अलग-अलग टेक्नीक्स दिये पर इस प्रकार से कैसी बीड बने बी आप यहां पर देख सकते हैं कि जहां पर हमने फोर हैंड विल्डिंग टेकनीक कर यूज किया है वहां पर हमारा वीड की जो वृत है वह जादा बनी है पर उसकी जो पेनिट्रेशन है वह बहुत ही कम नहीं अगर हम यहीं चीज जादा मिलेगी पर यहाँ आप दिख सकते हैं बागेंड टेकनीक का अगर हम प्रयोग करते हैं तो बागेंड टेकनीक में फायदा यह होता है कि स्पैटर कम होता है और आपकी बीड नैरो बनती है मतलब कम चौड़ाई वाली बनती है जादा कॉन्वेक्स शेप की बनती है औ अगरा हम देखते हैं सिनर्जिक कंट्रोल सिनर्जिक कंट्रोल का यहाँ पर आप इसकेमाटिक डाइग्राम देख सकते हैं इसमें माइक्रो प्रोसेसर और इलेक्ट्रोनिक पावर रेगुलेशन का प्रयोग किया जाता है जिससे हम अलग-अलग जो वेल्डिंग कंडिशन पर हमने कौन-कौन से पैरामीटर्स पर काम किया है उसको रिकॉर्ड कर सकते हैं और साथ ही साथ अपने पैरामीटर्स एक नए बना सकते हैं जो कि हमें आगे मदद करें वेल्डिंग करने मैं किसी के साथ ये लेक्चर हमें यहाद पर समाथ करते हैं धन्यवाद करें